नमस्का दोस्तो दोस्तो शिव को गुरु बनाने की एक आसान विधिन आपको बता रहा हूँ आशक अतों यहां के काम आएगी नमर एक आखे बंद करके आराम से बैठ चाहिए भगवान शिव जी का ठ्यान करें भगवान शिव जी से आगरे करें के मैं आपको गुरु बनाना चाहता हूँ आप उजिस शिश्य के उपित स्विकार करें नमर तो दोनों हाथ उचे करके ब्रम्भान की ओर देखकर तीन बार घोशना करें कि हे महादेव मैं घोषना करता हूँ कि मैं आपका शिश्य हूँ शिव आप मेरे गुरू है मैं आपका शिश्य हूँ शिव आप मेरे गुरू है मैं आपका शिश्य हूँ तीन बार घोषना करके तो देखे महादेव आपको शिश्य के रूप में स्विकार करेगी करने वाले को शिव जी शिष्य के रूप में स्विकार कर लेते हैं और उसी दिन से उसका जीवन पथल नहें लगता है नमबर तिन हर काम को शिव को शाक्षी मान कर करके तो देखिए जीवन में जिन भी काम दे रुकावट आती है उस काम को शुरू करने से पहले कहिए कि हे शिव जी महराज मैं आपको साक्षी बना कर इस काम को शुरू कर रहा हूँ मैं आपका शिश्य हूँ आप मेरे गुरू हैं मैं जो भी कारे करने जा रहा हूँ आप उसमें मुझे दे दिये शहायता और सुरक्सा प्रतान करें करके तो देखें हे रिजल्ट आप अपनी आँखों से देखेंगे नमबर चार हल रोज शिव गुरू से कम से कम तीन बार कहीं कि हे शिव आप मेरे गुरू हैं मैं आपका शिश्य हूँ हे शिव आप मेरे गुरू हैं मैं आपका शिश्य हूँ वो जिस्ष्य पर दयाप कीछे बिगड़ेवे काम यूँ बन जाएंगे जीवन चहक में लगेगा करके तो देखिए रिजल्ट आप अपनी आखों से देखेंगे नमबर पांच हर वोज शिप जी को नमन करें शांत मन से कुछ मिल्टों के लिए उनकी चड़नों में उनकी यादों में उनके सारे बैठकर तो देखिए ओम शिवाय कुर्वे नम हैं हर वोज शिप जी के मंदर में चाहिए उनको एक लूटा चल अर्पित कीजिए कुछ फल फूट अर्पित कीजिए परिना देखिए जीवन बदलने लगेगा क्योंकि शिव बहुत भोले हैं इसलिए उनको भोले ना कहा जाता है शिव जी आपको शिश्य के रूप में स्विकार करेंगे और अगर शिव जी ने आपको शिश्य के रूप में स्विकार कर लिया तो आपका जीवन उसी वक्त से बदनने लगेगा लेकिन उसके लिए सद्धा विश्वास की जरू तो क्या है उस परमात्मा से जुनने के लिए विश्वास अटन कोटी का होना चाहिए आपके भाव शुद्ध होने चाहिए अगर आपने ये कर लिया तो भगवान शुद्ध आपको शिष्वे के रूप में जरूर ग्रैन करेंगे और ग्रैन करेंगे तो आपको मुक्ष की प्राप्ती होगी आपको वो सब लिल जाएगा जो लोगों का सपना होता है आशा है मेरी इन बातों को आप जीवन में जरूर ग्रैन करेंगे अपना बहुत भ्यान लखें, हसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें नहीं बाद